श्री गणेशाय नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृदयानिगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। प्रहलाद नारद पराशर पुंडरीक व्यासाम्बरीश शुक शौनक भीष्मदालभ्यान रुक्मांगदार्जुन वशिष्ठ विभीषण आदीन पुण्यानिमान परम भागवतान स्मरामि। शुरू करते हैं, श्री रंग जी के बारे में पढ़ेंगे। द्यौसा एक गाव तहाँ श्री रंग सुनाम हुतो बनिक सरावगी की कथा ले बखानिए। रहतो गुलाम गयो धर्मराज धाम उहाँ, भयो बड़ो दूत कही सुनु अरे बानिए। जयपुर प्रांत में द्यौसा नामक एक गांव है, वहाँ श्री रंग नामक एक सरावगी वैश्य रहते थे। अब यहाँ उनकी कथा का वर्णन करता हूँ। श्री रंग जी के घर में एक नौकर रहता था। वह मरकर धर्मराज के धाम को गया। धर्मराज ने उसे प्रधान यमदूत बना दिया। एक बार वह यमराज की आज्ञा से द्यौसा को आया और रंग जी के पास जाकर बोला, ए बनिए सुन, मैं तुम्हारा नौकर था, अब यमदूत बन गया हूँ। इस गांव के एक बंजारे को लेने आया हूँ। आए बनिजारे लैन, देख तू दिखावे चैन, बैल श्रृंग मध्य पैठी मारे पही चानिए। तू देख, मैं तुझे तमाशा दिखाता हूँ। वह बीमार या मरने वाला नहीं है। मैं उसके बैल के सींगों पर बैठकर उसे मारकर ले जाऊंगा। तब तुम समझ जाओगे कि भगवान की भक्ति के बिना सारे संसार के जीवों की यही गति है। यमदूत अंतर्धान हो गया और श्री रंग जी के देखते देखते उस बंजारे को मारकर ले गया। बिनु हरि भक्ति सब जगत की यह रीति भयो, हरि भक्त श्री अनंत पद ध्यानीय। लोगों ने कहा, बैल ने सींग से पेट फाड़कर मार डाला। इस चरित्र को देखकर श्री रंग जी उसी क्षण से भगवान के भक्त बन गए और श्री अनंतानंद जी की शरण में जाकर उनके शिष्य बन गए। सदा गुरु चरणों का ध्यान करने लगे। गुलाम बड़ो दूत, ईमानदार गुलाम नौकर समझकर श्री धर्मराज जी ने भी इसे अपना बड़ा दूत बना लिया। कही सुनू अरे बानिए। मरने के काफ़ी दिन बाद जब श्री रंग जी ने नौकर को देखा तो डर गया कि यह भूत है। तब यमदूत ने कहा, मैं तुम्हारा, मैं, मैंने तुम्हारा नमक खाया हूँ, मैं तुम्हारा नमक खाया हूँ, इसलिए तुम्हें चेतावनी देने के लिए आया हूँ। मेरी ईमानदारी से यमराज प्रसन्न हुआ और मुझे दूतों को दूतों को सरदार बना दिया है, दूतों का सरदार बना दिया है। आज मैं अमुक बंजारे को मारने के लिए आया हूँ, क्योंकि बिनु हरि भक्ति सब जगत की यह रीति। बिनु बैल भजन बिनु बैल बिनाने हुए हो, पाँव चारी सिर सींग गुंग मुख तब कैसे गुन गए हो। चारी पहर दिन चरत फिरत बन, तऊ न पेट अगे हूँ। टूटे कंध अरु फूटी नाकनी को लौधों भुस खे हूँ। लादत जोतत लकुट बाजी हैं, तब कहूँ मूड़ दुरे हूँ। शीत घाम घन विपति बहुत विधि, भार तरे मरी जे हूँ। हरि संतन को कह्यो न मानत किए आपनो पे हो। सूरदास भगवंत भजन बिनु मिथ्या जन्म गवे हूँ। और एक और भी लिखा है, भजन बिनु नर मरघट को भूत, श्यामा श्याम रटे रसनासो तिनको जान सपूत। बिनु हरि भजन करम सब अकरम आठों गांठ कपूत। एक अनन्य भक्ति बिनु कीन्हे धिग करनी करतूत। निशिदिन करत कपट छलबाजी समझे नहीं अऊत। सरस माधुरी अंत काल में मारेंगे यमदूत। आगे पढ़ते हैं, अगला कवित जो दिया है, एक सौ अठारहवां कवित दिया है। क्या लिखा है? सुत को दिखाई देत भूत नित सूख्यो, जात पूछे कहीं बात जाई, वाके ठौर सोयो है। श्री रंग जी के पुत्र को रात में भूत दिखाई देता था, उसके भय से वह नित्य सूखता ही चला जाता था। श्री रंग जी ने बालक से इसका कारण पूछा तो उसने बताया कि रात में भयंकर प्रेत के देखने से मैं दिन रात चिंतित रहता हूँ। तब रंग, तब श्री रंग जी पुत्र के सोने के स्थान पर स्वयं सोए। आयो निशी मारबे को धायो यह रोष भरियो, देवो गति मोको उन बोली के सुनायो है। रात होते ही वह प्रेत आया। श्री रंग जी क्रोध करके उसे मारने के लिए दौड़े। प्रेत ने दैन्यता पूर्वक कहा कि आप कृपा करके मुझे इस पाप योनि से मुक्त करके सदगति प्रदान कीजिए। जाति को सोनार पर नारी लगी प्रेत भयो, लयो तेरी शरण में ढूंढी जग पायो है। मैं जाति का सुनार हूँ, पराई स्त्री से पाप संबंध के कारण, पाप संबंध के कारण मैं प्रेत हो गया हूँ। अपने उद्धार का उपाय संसार में खोजने के बाद अब आपकी शरण ली है। दियो चरणामृत ले कियो दिव्य रूप वाको, अति ही अनूप सुनो भक्ति भाव गायो है।
प्रेत की आर्तवाणी सुनकर श्री रंग जी ने उसे चरणामृत दिया और उसका अत्यंत सुंदर दिव्य रूप कर दिया। इस प्रकार श्री रंग जी के भक्ति भाव का गान किया गया है। देवोगति सुनायो है। इसके लिए लिखा है, जब श्री रंग जी जलती लकड़ी को लेकर मारने के लिए दौड़े, तब वह चरणों में गिर गया। बोलने की सामर्थ्य नहीं थी, इसलिए उसके ऊपर जल का छींटा दिया, तब बोलने की शक्ति आई। धुंधुकारी की तरह। और ये धुंधुकारी की कथा जो है, ये भी श्रीमद् भागवत के महत्व में दिए हुई है। आगे लिख, लिखा है और अपना सारा वृतांत सुनाया उसने। पर नारी लगी प्रेत भयो, पराई स्त्री में आसक्त व्यक्ति जीते जी प्रेत है। पर द्रोही, पर दार रत, पर धन पर अपवाद, ते नर पावर पाप में देह धरे मनुजाद। शुभ गति पाव की पर त्रियगामी। ये सात दुर्व्यसन निश्चय ही नरक में ले जाते हैं। इसी से श्री विभीषण जी ने रावण को समझाते हुए कहा कौन कौन से जो सात जो हैं, जो नरक में ले जाते हैं, उसके लिए लिखा है द्यूत, मांस, सुरा, वैश्या हिंसा, चौर्य परदार सेवा, ये है सात। ये सात दुर्व्यसन निश्चय ही नरक में ले जाते हैं। इसी से श्री विभीषण जी ने रावण को समझाते हुए कहा, जो आपन चाहे कल्याणा, सुजस सुमति शुभ गति सुख नाना तो पर नारी लीलार गुसाई, तजहु चौथ के चंद की नाई। महात्मा श्री चरणदास जी कहते हैं कि अरे नर, पर नारी मत तक रहे। जिन जिन तको को डायन के, तिन तिन को गई भूख रे, दूध आक को पात कटेयो, झाल अग्नि को जानो, सिंह मुछारे विषकारे को ऐसे ताही पिछानो। छानी नरक की अति दुखदाई, चौरासी भरमावे, जन्म जन्म को दाग लगावे, हरि गुरु तुरत छुड़ावे। जग फिरी फिरी महिमा को खोवे, राखे तन मन मैला। चरण दास सुखदेव चितावे, सुमिरो राम सुमिरो राम सुहेला। दियो चरणामृत, इसके लिए लिखा है, प्रेत संत चरणामृत का पान करके तत्काल प्रेत योनि से छूट गया और दिव्य रूप धरकर भगवत धाम चला गया। संत चरणामृत की बड़ी भारी महिमा है। यथा गंगा सागर से है लिखा है इसका अर्थ, श्री रंग जी की गुरुजनों में बड़ी निष्ठा थी।
जो यहाँ पे संस्कृत का एक मंत्र लिखा है, श्लोक लिखा है, उसका अर्थ जो है ये वो यही लिखा है केवल कि संत ही सबसे बड़े तीर्थ हैं। ठीक है, आगे लिखा है श्री रंग जी की गुरुजनों में बड़ी निष्ठा थी। विशेष चरित्र जो है वो पीपा जी के प्रसंग में आएगा 305 में, कवित 305 में आएगा। श्री रंग के चेत धरियो देखिए, श्री नर हरिदास जी का चरित्र भी छप्पे सड़सठ में दिया हुआ है, छप्पे में नर हरिदास जी का चरित्र, उसमें भी उनका थोड़ा बहुत विशेष चरित्र आएगा रंग जी का। अगली वीडियो में हम लोग पयहारी श्री कृष्ण दास जी के बारे में पढ़ेंगे, जो थोड़ा थोड़ा बड़ा होगा इनका चरित्र। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।